हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम The E Nub के एक अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, जो ये अपडेट किया जा रहा है ये The E Nub परिवार के सजेशन के द्वारा ही किया जा रहा है। पिछले कुछ समय के अंदर में हमने कई बार The E Nub परिवार से इंटरेक्ट किया है, वहाँ पे क्वेश्चंस पूछे हैं कि किस तरह के सजेशन हमें करने चाहिए। उसके बाद जो सजेशंस हमें मिले हैं उसी को हम इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। जैसे कि आप जानते हैं, जो हमारा The E Nub का परिवार है दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है और अभी हम पचपन हज़ार के आंकड़े को क्रॉस कर चुके हैं और उम्मीद है आने वाले कुछ समय के अंदर में हम अपने गोल को भी अचीव कर पाएंगे। गोल क्या है हमारा? तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर को गेन करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना, अपनी जो रीचेबिलिटी है उसको बढ़ाना, ये हमारा मेन गोल है, ठीक है। और ऑलमोस्ट हमारे The E Nub परिवार के ऊपर में जो एक हज़ार से ज़्यादा वीडियोस पब्लिश की गई हैं, जो फ्री ऑफ कॉस्ट सभी व्यूवर्स के लिए अभी तक अवेलेबल थी, आप फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोस देख सकते थे। पर इस अपडेट के बाद में कुछ चीज़ें चेंज होने वाली हैं। आपको कुछ वीडियोस के लिए, कुछ वीडियोस को देखने के लिए आपको मेंबरशिप लेना पड़ेगा The E Nub परिवार का, जिसके बाद आप उन वीडियोस को देख पाओगे। कौन सी वीडियोस हैं, सारी वीडियो की यहाँ पे मैं बात नहीं कर रहा, एक हज़ार वीडियोस डाली गई हैं तो एक हज़ार वीडियोस की मैं बात नहीं कर रहा, सिलेक्टिव वीडियोस की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। Ma History की कुछ वीडियोस हैं जिनके लिए आपको मेंबरशिप लेना पड़ेगा। वो वीडियो किस प्रकार की हैं, कि कौन सी वीडियो की मैं बात कर रहा हूँ, उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में अगर मैं जाता हूँ तो आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको The E Nub अपने गूगल पे सर्च करना है या अपने ये यूट्यूब पे सर्च करना है। जब ये चैनल आ जाएगा आपको तो सीधा आपको सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको इसका आगे का लाभ नहीं मिल पाएगा, आप बेनिफिट नहीं उठा पाओगे। The E Nub का जो भी इसकी बेनिफिट वीडियोज़ हैं उसको आप देख नहीं पाओगे। तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद में जब आप प्लेलिस्ट पे आओगे तो प्लेलिस्ट पे आने के बाद आप देखोगे कि Ma History की यहाँ पे बहुत सारी वीडियोज़ डाली गई हैं और पिछले कुछ समय से हम Ma History पे कुछ ज़्यादा ही फोकस कर रहे हैं। रीज़न इसका ये है कि मैं खुद भी Ma History पढ़ रहा था, जिसके बाद मैंने Ma History ही यहाँ पर The E Nub पर पढ़ाना स्टार्ट किया, ठीक है। Ma History की अगर मैं बात करूँ थोड़ा सा डिटेल में अगर मैं बताऊँ तो Ma History जब मैंने स्टार्टिंग में पढ़ाना स्टार्ट किया था तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। रीज़न ये था कि उसका सिलेबस बहुत ह्यूज है और एक मास्टर के सब्जेक्ट को पढ़ाना, इलेवेंथ ट्वेल्थ को किसी का अपने गली मोहल्ले में कोई भी बच्चा बैठ के पढ़ा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं होता, पर एक मास्टर के सब्जेक्ट को पढ़ाना एक बहुत बड़ी बात थी, ठीक है। बहुत सारे प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, अपने आप को प्रूव भी करना होता है कि हाँ आप पढ़ा सकते हो, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा फेस कर रहे थे। उससे पहले जो मैं पढ़ा रहा था वो एस ओ एल, जो स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग है Delhi University का, उसके बी ए के सिलेबस को पढ़ा रहा था, तो उसमें उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस नहीं हुई। पर जब मैं एम ए स्टार्ट किया, Ma History स्टार्ट किया, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस हुई। इवन अपने आप की जो मोरालिटी होती है कि किस तरह से आप अपने आप को पेश करने वाले हो, किस तरह से आप लोगों को दिखाने वाले हो, उसके अंदर में भी बहुत ज़्यादा डाउन और अप डाउन देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे Ma History के मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं, सारे सब्जेक्ट जो है आपके Ma History के वो मैंने कवर करवा रखे हैं।
और इन वीडियोस के बीच में एक वीडियोस है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी व्यूवर्स के लिए, अच्छे नंबर गेन करने के लिए, कम समय में अपना सिलेबस कंप्लीट करने के लिए। वो क्या है, तो यहाँ पे हम पाँच साल के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवाते हैं। आप देख रहे होगे यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे एक दिख रहा होगा कि एक ही वीडियो में पूरा सिलेबस कवर करिए, लास्ट फाइव इयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर। तो इस तरह करके हर एक जो सब्जेक्ट है आपका Ma History का, एम एच आई जीरो वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, कोई सा भी सब्जेक्ट ले लो, सभी के प्लेलिस्ट के अंदर में एक आपको लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर का वीडियो मिलेगा। ऑलमोस्ट दो से तीन तीन घंटे के वो वीडियोज़ हैं और वो वीडियोज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी व्यूवर्स के लिए। उस वीडियोज़ का आइडिया कहाँ से आया, तो इसका भी एक श्रेय के स्टूडेंट को जाता है जिसने मुझे सजेस्ट किया कि सर आ, हमें Ma History पढ़ना है बट मेरे पास टाइम कम है, ठीक है, इतना टाइम नहीं है कि मैं पूरा सिलेबस कवर कर सकूँ, ठीक है। और इवन दो हम साल डेढ़ साल से पढ़ा रहा हूँ, मैं खुद पढ़ा रहा हूँ, आपको वीडियोस डाल रहा हूँ, सिलेबस पूरा अभी तक नहीं करवा पाए हैं, पर एक वीडियो अगर आप देखते हो, ठीक है, एक वीडियो देखते हो तो उसके बाद आपका सिलेबस ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट कवर हो जाता है। इसका इम्पैक्ट मैंने खुद अपने, जब मैं खुद तैयारी कर रहा था Ma History का, तो भी मैंने अपने ऊपर देखा था। टाइम नहीं था कि मैं पूरा सिलेबस कवर कर पाऊँ, ठीक है, कम समय में। तो दस साल का ऑलमोस्ट मैंने क्वेश्चन पेपर को स्टडी किया, दस से सात साल आठ साल जो भी था, क्वेश्चन पेपर को स्टडी किया, क्वेश्चन पेपर को ढूंढा, स्टडी किया। स्टडी करने के बाद इसका इम्पैक्ट इस तरह से दिखा कि जो सिलेबस है वो ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट कवर हो चुका है, ठीक है। कहीं से भी क्वेश्चन आ रहे हैं तो मुझे आइडिया है कि हाँ ये क्वेश्चन इस बुक का है, इस चैप्टर का है, इस लेसन का है, इस पेज नंबर का है, ठीक है, इसको इस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं, इस क्वेश्चन की स्टोरी ये है, ये समझ में आ गया। उस क्वेश्चन के अंदर में जब हम मतलब पूरा पाँच साल का आप स्टडी कर रहे हो तो आपको देखने के लिए क्या मिलता है, तो सबसे मेन चीज़ क्या होता है किसी भी स्टूडेंट के लिए, अगर हमें क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर रहे हैं तो हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, ठीक है, क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है, क्या पूछ रहा है। अगर आपको ये समझ में आ गया तो आप आंसर इजीली लिख सकते हो। मान लो आपने बहुत अच्छे से कोई चैप्टर को पढ़ा, बहुत अच्छे से आपको एकदम कंठस्थ याद है, एकदम रटा हुआ है, पर क्वेश्चन थोड़ा घुमाकर पूछ लिया गया, क्वेश्चन जो आपने पढ़ा था, जो आपके बुक में आपने देखा क्वेश्चन, उससे थोड़ा अलग तरीके से क्वेश्चन को पूछा गया, आंसर सेम होने वाला है पर आपको क्वेश्चंस का आइडिया नहीं मिल पा रहा है, तो उसके कारण से भी हमें दिक्कत होती है और नंबर कट जाते हैं, हम गलत आंसर लिख कर आ जाते हैं, ठीक है, या छोड़ देते हैं, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट ये रहा कि जब आप पाँच साल के क्वेश्चन पेपर को स्टडी करते हो, दस साल के क्वेश्चन पेपर को स्टडी करते हो, तो आपको पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन समझ में आता है कि पैटर्न क्या है किसी क्वेश्चन का। दूसरी चीज़ क्या रहती है कि आप एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट बनाते चले जाते हो कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिख रहा है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। तीसरा क्या होता है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन, पाँच साल के अंदर में सबसे ज़्यादा बार रिपीट क्वेश्चन कौन से हुए हैं, क्यों हुए हैं, ये समझ में आ जाता है। यही क्वेश्चन रिपीट क्यों हो रहा है, क्या आगे भी हो सकता है, इसका भी आपको आइडिया मिल जाता है, ठीक है। साथ साथ में क्या होता है कि एक पूरा ना इंपॉर्टेंट का जो नोट्स बोलते हैं कि नोट्स बना लो, ये कर लो, वो कर लो, ठीक है, उसका नोट्स भी आपका बनता चला जाता है अगर आप सही तरीके से पढ़ रहे हो तो।
तो मैंने उसी के लिए The E Nub के ऊपर में ये वीडियोस बनाने स्टार्ट किए, ठीक है, और लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की मैंने वीडियोस बनाए जो आप सभी व्यूवर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे ये आपका दो घंटे चौदह मिनट की वीडियो है जो The E Nub के ऊपर मैं डाली गई थी, ठीक है। आज से एक साल पहले डाली गई थी, पचास हज़ार से ज़्यादा व्यूज़ आ चुके हैं इसके ऊपर में। पर इस वीडियो का जो स्टार्टिंग में जब मैंने डाला था तो मुझे उम्मीद नहीं था कि इतना अच्छा फीडबैक मिलने वाला है, ठीक है, क्योंकि जब हम कोई चीज़ कर रहे होते तो स्टार्टिंग में आपको पता नहीं होता ना, अगर पहले ही पता होता तो फिर हम चीज़ें करते ही नहीं या फिर उसको और अच्छे से करने की कोशिश करते हैं। तो दो घंटे चौदह मिनट की वीडियो डाली थी, उसके बाद जो रिस्पॉन्स आया, बच्चों के जब कमेंट आते हैं एग्जाम के रिजल्ट आने के बाद कि सर मैंने ये वीडियो देखी थी, इससे ये बेनिफिट मिला, ठीक है। जब गूगल मीट हम करते हैं कई बार बच्चों से, तब वो बताते हैं कि सर ये वाले वीडियो का इम्पैक्ट इस प्रकार का रहा, तब बहुत ज़्यादा खुशी होता है। उस खुशी को आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते, क्या खुशी हम फील करते हैं उसका आप अंदाज़ा बिल्कुल भी नहीं लगा सकते। उसी के बेसिस पे, इसी पाँच साल के क्वेश्चन के बेसिक बेसिस के ऊपर में एक ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक की भी वीडियोस बनाई गई थी, जिसमें पूरे बुक में से लास्ट दस साल के क्वेश्चन पेपर को स्टडी करके कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स छांटे गए, पंद्रह बीस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जिसके बारे में हमने डिस्कस किया था कि इस टॉपिक का इंपॉर्टेंस क्या है, इसको कैसे हम लिख सकते हैं, इसका आंसर क्या हो सकता है, उसके बारे में यहाँ पे हमने डिस्कस किया था। पर मेनली जो इस तरह की वीडियोज़ है, हर प्लेलिस्ट में आपको एक इस तरह का वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम चला के भी देख लेते हैं। ये जो वीडियोस हैं अब से आने वाले समय में आपके लिए फ्री नहीं रहेंगे, आपको उसके लिए हमारे चैनल को ज्वाइन करना पड़ेगा। सब्सक्राइब करने के साथ साथ में ज्वाइन कर लोगे तब आप इजीली उस वीडियो को देख पाओगे और आपके लिए वो एक तरह से ब्रह्मास्त्र का काम करेगा, आपके अच्छे नंबर लाने के लिए वो बहुत यूज़फुल होने वाला है, ठीक है। तो ज्वाइन कैसे कर सकते हैं, तो नॉर्मली आपको यूट्यूब पे जाना है। यूट्यूब पे जाने के बाद आपको सब्सक्राइब के बगल में एक ज्वाइन का ऑप्शन मिल जाएगा। जब आप ज्वाइन कर लोगे तब वहाँ से आप उस वीडियो को एक्सेस कर पाओगे, उस वीडियो को पूरी तरह से देख पाओगे, ठीक है, और आपके लिए बेनिफिट होने वाला है। इसका मेन स्टेप लेने का, इसका इस स्टेप को लेने का मेन रीज़न ये रहा कि जो हमारा The E Nub का परिवार है वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, The E Nub की टीम भी बढ़ती जा रही है, उसके ऊपर लोड बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, पर हमारी जो अर्निंग थी या जो हमारे एक्सपेक्टेशंस थे उस पर हम खरे नहीं उतर पा रहे, जिसके कारण से हमें ये स्टेप लेना पड़ रहा है, ठीक है। आप देख सकते हो थोड़ा सा वीडियो जहाँ पे मैं डिटेल में आपको बता रहा हूँ कि क्या कैसे किस तरह से किया गया। दो हज़ार सोलह से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवाया गया है, ठीक है। आप इसमें आप पूरा डिटेल में आप देख पाओगे, एक एक क्वेश्चन को सही तरीके से सॉल्व किया गया है, बताया गया है कि किस तरीके से इसका आंसर बनेगा, किस तरीके से आप लिख सकते हो, कितना लिख सकते हो, ये भी प्रॉपर इसमें जानकारी दी गई है, ठीक है। तो आप एक बार वीडियो देखिए, समझ में आएगा आपको किस तरह से क्या रहा है, ठीक है, और किस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, ये चीज़ें समझ में आएंगी आपको। जब हमें क्वेश्चन पेपर मिलता है तो कई बार हमें कन्फ्यूजन होता है कि किसका आंसर कैसे लिखना है, पर इस वीडियो को देखने के बाद आपका ये कन्फ्यूजन भी दूर हो जाएगा, आप इजीली आंसर लिख पाओगे।
अब हम ज्वाइन कैसे कर सकते हैं, तो नॉर्मली देखो जी The E Nub के आगे में ज्वाइन का बटन दिख रहा है, तो आप डायरेक्टली इस ज्वाइन के बटन पे क्लिक करोगे तो भी ज्वाइन करने का ऑप्शन आ जाएगा। ज्वाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो चीज़ें दिखेंगी आपको, ठीक है। पहला आता है आस्क योर क्वेश्चन और ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का यहाँ पे सिंबल है, ठीक है, ज्वाइन करने के लिए। पर ये इस वाले पे नहीं करना है आपको, आपको करना क्या है, all important videos of The E Nub, ठीक है। और वहाँ पे फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन कोई बड़ा अमाउंट नहीं है, जिसमें फिफ्टी रुपीज़ हमारे चैनल को मिलेगा और नाइन रुपीज़ जी एस टी के तौर पे आपके कट जाएंगे, ठीक है। तो फिफ्टी नाइन रुपीज़ का अमाउंट है मंथली, आप उसको कर सकते हो। और, और इसके बाद आपके जितने भी वीडियोस हैं MA History के, उसके लिए आपको एक्सेस मिल जाएगा। आने वाली जो समय में जो भी वीडियोस होंगे उसके लिए भी आपको एक्सेस मिल जाएगा, ठीक है। आप फिफ्टी नाइन रुपीज़ में कर सकते हो। जो हमारे The E Nub परिवार की तरफ सजेशन मिला था वो फोर नाइन्टी नाइन का मिला था, पर वो एक बहुत बड़ा अमाउंट है, मैं खुद उस पे नहीं कर सकता रेगुलर मंथली, ठीक है। तो उसके लिए हमने इसका अमाउंट को कम किया है और फिफ्टी नाइन रुपीज़ पे आए हैं। आप फिफ्टी नाइन रुपीज़ के मंथली पैक पे, ठीक है, ऑल वीडियोस को एक्सेस कर सकते हो हमारे The E Nub के, ठीक है। जो भी अगर आपके माइंड में कुछ सजेशन हो हमारे The E Nub के लिए, इस इनिशिएटिव आइडियाज़ के लिए, तो आप हमें सजेस्ट कर सकते हो, कमेंट करके बता सकते हो। और मुझे उम्मीद है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो व्यूवर्स हैं वो इस प्रोग्राम के थ्रू जुड़ेंगे, हमारे The E Nub चैनल को ज्वाइन करेंगे और हमें हेल्प में करेंगे कि हम आगे बढ़ सके, सब्सक्राइब करेंगे हमारे चैनल को और इन वीडियोज़ का लाभ उठा पाएंगे। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.